Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों, आज मैं एक makeup रिमूव करने वाली हूँ। ये makeup लुक मैंने किया था और आप मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। ना मिले तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने दिया हुआ है, आप जाकर के वहां पर ये वीडियो देख सकते हैं। तो अभी मैं मेरा स्किन केयर करने वाली हूँ। बेसिकली मैं ये सारा का सारा जो makeup है इसको निकालने वाली हूँ और काफ़ी ज़्यादा हैवी makeup मैंने किया हुआ है। तो सबसे पहले मैं इयरिंग निकाल लेती हूँ और अपने बालों को बांध लेती हूँ। साथ ही यदि आपने मुझे Instagram, Facebook या फिर Twitter पे या tiktok पर या Instagram पर फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। मैंने लिंक प्रोवाइड किए हुए हैं और मेरे अनदर चैनल्स के लिंक भी मैंने दिए हुए हैं, तो वो भी आप जाकर के वहाँ पर भी मेरे चैनल जो हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो बालों को बांधना बहुत ज़रूरी है जिससे कि प्रॉपर स्किन केयर हो सके अच्छे से। और ये मैंने बाल बांध लिए हैं और अब मैं लगाने वाली हूँ बैंड। तो मैंने ये जो हेयर बैंड है ये लगा लिया है और अब मैं सबसे पहले मेरे makeup को रिमूव करूंगी, जो ये मैंने इतना हैवी makeup कर रखा है। और इसको रिमूव करने के लिए मैंने लिया है एक ऑयल, क्लिनजिंग ऑयल। ये है argan oil radiance from lakme absolute and इसकी कुछ ड्रॉप ही लेनी होती है और उसको फिर वाटर में मिक्स करके इसको लगाना होता है। और उसी के साथ में मैं जो वाइप है हिमालय के नीम फेशियल वाइप रख रही हूँ कॉटन के बजाय, because ये थोड़ा इजी होता है। इससे makeup को मतलब जो मेल्ट हो जाता है उसको आसानी से निकालना बहुत ज़्यादा और ज़्यादा आसान हो जाता है। तो एक वाइप मैंने हल्का सा निकाल करके साइड कर लिया है और अब मैं ले रही हूँ सबसे पहला जो स्टेप है वो lakme absolute का ये क्लिनजिंग ऑयल है। बस इतना सफिशेंट है। और ये मैंने लगा लिया। और ये मेरी ये जो दाईं आंख है ये पता नहीं क्यों इतनी रेड हो गई है एकदम से, कभी कभी हो जाता है गर्मियों में। और मैं जो भी प्रोडक्ट यूज़ करूँगी उन सब के रिव्यू आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे दोस्तों। तो ये ऑयल तो मैंने लगा लिया, थोड़ा सा एक दो बूंद पानी ले लिया। अब ये क्रीम टेक्सचर में चेंज हो गया, हम्म, और जिसकी वजह से ये और ज़्यादा आसानी से निकल रहा है। ओके, तो स्किन तो डीप क्लीन हो गई है। तो सबसे पहले मैं सोच रही हूँ कि पहले स्किन का makeup ही निकालूं, उसके बाद मैं आ, ये आई makeup रिमूव करूँ। पहले स्किन से स्किन का makeup.
ज़रा सा सा पानी लेना पड़ता है एंड बिल्कुल क्लीन हो जाता है। और ये क्लिनजिंग ऑयल जो है, ये बहुत अच्छे से मस्कारा को भी रिमूव कर देता है। इसलिए भी मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये तो मैंने निकाल दिया फेस का मेकअप और अब मैं इस वाइप की सहायता से, वाह ये क्लीन हो गई है। और अगर आपको एक दो एक्ने भी है या ऑयली स्किन है तो ना ये वाइप जो है बहुत अच्छे हैं, नीम फेशियल वाइप। और आराम से मैंने निकाल दिया मेकअप। स्किन तो देखिए बिल्कुल क्लीन हो गई है और अब मैं ये आई मेकअप ज़रा रिमूव कर लेती हूँ। तो अब मैं आई मेकअप रिमूव करने वाली हूँ और क्योंकि मेरी ये जो आँख है ये ज़्यादा रेड हो गई है तो जल्दी से रिमूव कर लेती हूँ। अब मैं ले रही हूँ हिमालय का नीम फेस वॉश। वैसे तो स्किन डीप क्लीन हो गई है, लेकिन फिर भी जो थोड़ा बहुत ऑयलीनेस रह जाती है, मैं नहीं चाहती उससे पिंपल आ जाए। मेकअप रिमूव करने के बाद इतना हल्का लगता है, इतना अच्छा लगता है, स्किन को खुद अच्छा लगता है। और टीनेजर्स के लिए ये नीम फेस वॉश जो है वो बहुत अच्छा है, अगर टीनेजर ट्राई करना चाहे तो, क्योंकि इससे रेगुलर इस्तेमाल से पिंपल चले जाते हैं, प्रिवेंट करता है ये पिंपल को। और एक्ने को आने नहीं देता है एंड दाग धब्बे भी कम करता है और बहुत अफोर्डेबल है। पंद्रह रुपए से शुरू हो जाता है आई थिंक इसका प्राइस।
तो मैंने अब जो ये फेस वॉश अच्छे से अप्लाई कर लिया है और अब मैंने चेहरे को धुल लिया है और इसको पोंछ लिया है एंड अब मैं अप्लाई करने वाली हूँ टोनर जो कि क्लिनिक का है एंटी ब्लैमिश रेंज से और ये एक लोशन है जिसको कि मैं अप्लाई कर रही हूँ एंड बहुत ज़्यादा फ्रेगरेंस इसकी हार्ड है और इसको एक बार में एक ही जगह पर वाइप किया जाता है और इसको मैं कॉटन से प्रॉपरली अप्लाई कर रही हूँ।
ओके।
तो ये आप देख लीजिए। एंड बहुत ही अच्छे से मैंने इसको लगा लिया है। उसके थोड़ी देर बाद मैं अप्लाई करने वाली हूँ crystal micro essence from L'Oreal. और ये बहुत ज़्यादा स्किन को डीप हाइड्रेट करता है, बहुत ज़्यादा अच्छे से प्लम्पी स्मूथ स्किन प्रोवाइड करता है। तो इसको मैंने लगा लिया है एंड इसके बाद में इसके कुछ मिनट बाद मैं अप्लाई करने वाली हूँ सेरम, जो कि innisfree green tea seed serum है और ये स्किन में डीप हाइड्रेशन का काम करता है। तो सबसे पहले मैंने हाथ पे अप्लाई कर लिया और उसके बाद अब मैं फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। तो जो प्रोडक्ट मैं कई बार फेस पे अप्लाई करती हूँ, उनमें से कुछ प्रोडक्ट मैं हैंड्स पे अप्लाई कर लेती हूँ। तो ये मेरी मर्ज़ी के ऊपर डिपेंड है, आप चाहें तो आप भी ऐसा कर सकते हैं दोस्तों। और अब ये सेरम भी मैंने अच्छे से प्रेस करके मेरे स्किन में अप्लाई कर, कर लिया है। एंड अब मैं इसके कुछ टाइम बाद लगाने वाली हूँ एक नाइट मास्क और ये है शुगर का नाइट मास्क और ये ओवरनाइट वाटर मास्क है जो कि स्किन को बहुत ज़्यादा स्मूथ, प्लम्पी एंड हाइड्रेट करता है और रूखी सूखी त्वचा को बहुत अच्छी बनाता है अगली सुबह। लेकिन जब आप सुबह उठें तो चेहरे को ठंडे पानी से धो लें, जो सिंपल सादा पानी होता है उससे। और उससे क्या होगा कि स्किन पर आपको इसका इफ़ेक्ट जो है वो क्लियरली दिखाई देगा। अगर आपकी स्किन डैमेज भी हो रही है, बहुत ज़्यादा डल हो रही है, तो आपको बहुत अच्छी स्मूथ एंड सॉफ्ट स्किन मिलेगी। और ये मैं अच्छे से इसको मसाज करते हुए लगा रही हूँ। वैसे मैं टीनेजर्स को नहीं बोलूँगी ये लगाने के लिए, क्योंकि टीनेजर्स को तो वैसे ही नेचुरली ही ऑलरेडी इतनी अच्छी स्किन होती है, बट फिर भी वो चाहें तो अफोर्डेबल एंड बेस्ट और नेचुरल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें। और अब मैं अप्लाई करने वाली हूँ लिप मास्क और ये है लनेज का lip mask and ये लिप्स को एकदम से रिपेयर करता है ड्राई चैप्ड लिप्स को और ये ऑलमोस्ट फिनिश होने को है और अब की बार मैं इसका बड़ा पैक परचेज़ करने वाली हूँ। ये मीडियम साइज़ है, मिनी साइज़ है इसका और ये ही साइज़ फाइव हंड्रेड रुपीज़ का आता है, बट चल, चलता बहुत है ये। और इसको मैंने अप्लाई कर लिया है एंड इसके बाद में मैं आई क्रीम लगाने वाली हूँ innisfree की ही। और इस आई क्रीम का रिव्यू मैं बहुत जल्दी अपलोड कर दूँगी क्योंकि इसको मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ और अब इसका समय आ गया है रिव्यू अपलोड करने का मुझे लगता है। और ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट है एंड आँखों के आसपास की जो स्किन है उसको बिल्कुल ड्राई नहीं होने देती है और इसको कोई भी अप्लाई कर सकता है। ये ऑल स्किन टाइप प्रोडक्ट है, लेकिन ये कॉस्टली है दोस्तों, ये दो हज़ार रुपये की है। आई थिंक उन्नीस सौ पचास रुपये समथिंग ऐसे ही है, लगभग लगभग दो हज़ार रुपये की है। तो आई क्रीम जो है वो अफोर्डेबल रेंज में भी बहुत सारी आती हैं, जो भी आपकी इच्छा हो, जैसे कि लैक्मे है, मामा अर्थ है और BIOTIQUE की तो डेढ़ दो सौ रुपये में ही आपको मिल जाएगी। आई जेल आप ट्राई कर सकते हैं और प्लम का आई जेल ट्राई कर सकते हैं। तो ये हो गया है स्किन केयर। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको अच्छा लगा होगा। मुझे ज़रूर फॉलो करिएगा Instagram, Facebook, Twitter, tiktok, Snapchat पर। Thank you so much, bye bye.